आलू लबाबदार रिच ग्रेवी की रेसिपी आलू लबाबदार बनाने के लिए मैंने ले लिया है एक अनियन उसे ग्रेट कर लिया है तमाटर ग्रेट कर लिये है जीरा ले लिया है मैंने हाफ तीस्पून नमक ले लिया है मैंने हाफ तीस्पून वन तीस्पून कसूरी मेखी वन तीस्पून अज्रक लसंका पेस्ट जि यानि के लाल मिर्च पाउडर, कोरियांदर पाउडर ले लिया है, यानि धन्या पाउडर, हाफ ती स्पून, बेली उस यानि के तेज पत्ते दो ले लिये है, मैंने सहिजवान सोस ले लिया है, मैंने टीम टेबल स्पून, फ्रेश क्रीम ले लिया है, मैंने चार से पांच ट टेबल स्पून डेफिनेटली बटाटा मैंने यानि के आलू मैंने बॉइल करके कट कर लिये है तफ्रेंट्स ओईल ले लिया है मैंने टिंग टेबल स्पून और पैन में रख दिया है फ्लेम ओन कर लिया है अब मैं समेट करूंगी टेज पत्ता और जीरा तफ्रेंट्स जीरा और तेज पत्ता डोनों की खुश्बू फैल रही है तब मैं इसमें एड करूंगी अनियन्स यानि के प्याज अब मैं इसमें एड करूंगी जिंजर तालिक पेस्ट यानि के अद्रक लसन का पेस्ट ये इसमें सौटे हो जाएगा उसके बाद मैं इसमें तमाटर एड करूंगी अब मैं इसमें एड करूंगी नमक, हल्डी पाउडर, रैचिली पाउडर और करियांडर पाउडर एंजीरा पाउडर और सेजवान सोस अच्छे से मिला लेती हूँ अब मैं इसमें एड कर दूंगी फ्रेश क्रीम थोड़ा गारनी सिंग के लिए बचा कर रखते हूँ अब मैं इसमें आलू एड कर दूंगी स्वरी फ्रेंट्स मैंने पहले मेंचन नहीं किया बट मैं अब इसमें एड कर दूंगी एक निम्बू का रस लेमन जूस अच्छे से मिला ले तो फ्रेंट्स मैं इसमें कसूरी मेठी एड करूंगी और पानी आधा कप एड करूंगी अब मैं इसे कवर करके साथ से आठ मिनित तक रखूंगी उसके बाद यह रेडी हो जाएगा तो फ्रेंट्स रेडी हैं मेरा यम्मी आलू लबाबदार और अब मैं इसके ऊपर थोड़ा फ्रेश क्रीम और करियांडर लिव जाट करूंगी तो फ्रेंट्स आप जरूर प्राइ करना और मुझे कॉमेंट करके बताना के आपको यह मेरी सिंपल और इजी आलू लबाबदार की रेसिपी कैसी लगी अब ग्रवाबदा वाब जिए लगी यह जाए लिए जाए लिए जबस्ट्राइ लिए अग्र मोर्वीज तो प्रेंटिए लिए यह जाए जाए लगी